हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से मेरे नए एक ब्यूटी ब्लॉग में, जहां शेयर कर रही एक बेस्ट हेयर केयर रेमेडी। इस रेमेडी में दोस्तों आज मैं बना रही हूँ एक ऐसा shampoo जो कि आपके बालों के टूटते झड़ते बालों को, बेरुखे बालों को, बेजान बालों को, बहुत ज़्यादा रफ़ हो चुके हैं बाल, बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, झड़ने की वजह से आपके बालों में गंजेपन की शिकायत हो रही है और उसके साथ साथ ही अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो रहे हैं तो उन सभी चीज़ों के लिए आज का ये बेस्ट DIY herbal shampoo बहुत ही कामगार करेगा। बालों को बहुत ही स्मूथ, सिल्की, शाइनी और सॉफ्ट बनाएगा। दोस्तों ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा और इस रेमेडी को आप आराम से एक वीक तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। रिज़ल्ट आपको अमेजिंग मिलेंगे, बाल एकदम से सलों जैसे चमचमा उठेंगे। दोस्तों ट्राई ज़रूर करिए और आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और भी वैसे वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करती हूँ आज की इस रेमेडी को, लेट गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों आज की इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं गई गार्डन। गार्डन में जैसे कि बहुत ही ज़्यादा तो नहीं है, पहले बहुत कुछ रखती थी और कोरोना में सभी चीज़ें घर जाने की वजह से ड्राई हो गई, सूख गई। तो अभी सिर्फ Aloevera का ये टहनी बचा है, Aloevera का पौधा बचा है, दो चार पौधा मैंने लगाया हुआ है क्योंकि इसका रेमेडी मैं हमेशा बनाती रहती हूँ। तो यहाँ पे एक टहनी को मैंने काट करके मेरे गार्डन से लेकर आ गई हूँ। अगर आपके पास दोस्तों इस तरीके का फ्रेश Aloevera नहीं है तो इसकी जगह पे आप जो है मार्केट का Aloevera जेल use कर सकते हैं, लेकिन फ्रेश Aloevera जेल के अपने ही फ़ायदे होते हैं। बहुत ही ज़्यादा एक तो अच्छा होता है, उसके साथ साथ ही हमारे बालों को नेचुरल कंडीशनर ऐड करता है, उसके साथ साथ ही बालों की बहुत सारी समस्याओं को ख़त्म करता है। तो यहाँ पे दोस्तों एक Aloevera जेल, एक Aloevera के टहने को मैं काट के लेके आई हूँ, अच्छे से वॉश करके फिर इसको जो है कांटे वाले पार्ट को मैंने यहाँ पे काट करके हटा दिया हुआ है और फिर इसको ऊपर से इस तरीके से हम ऊपर का जो लेयर है, जो Aloevera के ऊपर जो ऊपर लेयर होता है उसको काट करके हटा देना है इस तरीके से। और इसी तरीके से हम जो है सभी के सभी कर लेंगे। Aloevera हमारे बालों में नेचुरल कंडीशनर ऐड करता है, उसके साथ साथ ही बालों के स्प्लिटेंस, बाल डैमेज, बाल को रिपेयर करता है, बालों की ग्रोथ में भी Aloevera बहुत ही हेल्प करता है। फास्टर हेयर ग्रोथ कहा जाता है Aloevera को। अगर आप कुछ नहीं भी करते अपने बालों के लिए, सिर्फ Aloevera जेल भी लगाओगे तो उसके भी बहुत फ़ायदे होंगे। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले क्या करना है, Aloevera का आपको जेल निकाल लेना है। Aloevera जेल जो है दोस्तों, मार्केट के Aloevera जेल से बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होगा, बिना किसी मिलावट के, बिना किसी फ्रेगनेंस के, बिना किसी सल्फेट के, एकदम से नेचुरल। इससे बेस्ट कुछ हो ही नहीं सकता है। तो मैं आपको हमेशा सजेस्ट करती हूँ कि आपको अपने गार्डन में एक Aloevera का पौधा लगाना ही चाहिए। तो यहाँ पे Aloevera को जो है अच्छे से पील करके उसका जो है हमें इस तरीके का पल्प निकाल लेना है, उसका जो है जेल निकाल लेना है। बहुत ही आसान है, बहुत बार चिपचिपापन इसका जैसा आपको फीलिंग आएगा, लेकिन चम्मच की मदद से इस तरीके से निकालोगे ना बहुत ही अच्छे से निकल जाता है और फिर आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। तो मैं हमेशा इसी तरीके से फॉलो करती भी हूँ, इसको लगाती भी हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल आपको ये होगा कि कभी वो टूट जाएगा, कभी कुछ होगा, लेकिन आपको आराम से चम्मच की मदद से उल्टे डायरेक्शन में आपको चम्मच करके फिर इसको आगे की ओर पुश करना है। देखिएगा इजीली आपको सभी Aloevera जेल निकल जाएगा। हाथ थोड़ा सा चिपचिपा ज़रूर हो जाएगा, पर कोई बात नहीं, आपको अच्छी चीज़ें करने के लिए थोड़ा सा मेहनत तो करना ही पड़ेगा। तो इस तरीके से दोस्तों हमने Aloevera का जेल निकाल लिया और Aloevera जेल बहुत ही प्योर है, बहुत ही फ़ायदेमंद, बिना किसी मिलावट के बालों के लिए नेचुरल कंडीशनर होता है ये। उसके साथ साथ ही हमारे बालों की ग्रोथ को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बूस्ट करता है। उसके साथ साथ ही अगर आपके दोमहे बाल है, बेजान बाल है, उसको सही करता है, बालों को नेचुरली कंडीशनिंग देता है, बालों को नेचुरल काला देखपन करता है। तो इस तरीके से आपको जो है Aloevera का पल्प निकाल के ग्राइंडिंग जाल में ऐड कर दिया है। अब दोस्तों ये मैंने लिया है, ये है चाय कॉफ़ी पाउडर, सॉरी मैं चाय बोल रही हूँ, ये कॉफ़ी पाउडर है, इंस्टेंट कॉफ़ी। आप जो दो रुपये वाला, चार रुपये वाला जो कॉफ़ी अपनी कॉफ़ी पीने में यूज़ करते हैं ना, उसी में से आपको कोई भी कॉफ़ी ले लेना है, किसी भी ब्रांड का। ऐसे ब्रांड मैटर नहीं करते यहाँ पे, मैं कोई वीडियो का प्रमोशन नहीं है तो कोई भी ब्रांड आप यूज़ कर सकते हैं, जो भी आप अपने बालों पे यूज़ करते हैं, जो भी आप नॉर्मल कॉफ़ी पीते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच जो आपको कॉफ़ी पाउडर भी ऐड करना है। अब दोस्तों कॉफ़ी पाउडर बालों के लिए क्या करता है, बालों के लिए नेचुरल जो है दोस्तों बोलता है हेयर बूस्टर का काम करता है, बालों को बहुत ही बढ़िया कलर भी ऐड करता है, मतलब कि बाल बहुत ही ज़्यादा आपके सफ़ेद भी हो रहे हैं उसको भी कवर करता है, उसके साथ साथ बालों में चमक बरकरार रखता है। इसके अंदर कैफीन होता है जो काफ़ी अच्छा होता है। ये है ऑलिव ऑयल, जिसको हम बोलते हैं जैतून का तेल। ऑलिव ऑयल दोस्तों बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है, स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है, तो इसलिए आपको एक चम्मच जो है यहाँ पे ऑलिव ऑयल भी ऐड कर देना है। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो उसकी जगह कोकोनट ऑयल, कैस्टर ऑयल, बादाम का तेल, तो कोई भी तेल जो आपके पास है वो ऐड कर दे। अब यहाँ पे shampoo ऐड करना है, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मैं जो shampoo यहाँ पे ऐड कर रही हूँ उस तरीके से आपको भी ऐड करना है। आपके पास जो भी shampoo है, जो भी आप बालों में लगाते हैं, उसी में से कोई shampoo ऐड कर दे। पाउच वाला भी ऐड कर सकते हैं, नॉर्मल जो आप यूज़ करते हैं वो भी ऐड कर सकते हैं। तो अपने बालों के लेंथ के हिसाब से आप बना करके दो बार से तीन बार का बना करके रख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा लालच नहीं करना आपको, मतलब ये कह रही हूँ बहुत लोग लालच में पड़ के एक महीने का बना ले, ऐसा नहीं है, बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा क्योंकि होममेड है, घर का है, तो स्टोर होके नहीं रख सकता। तो नॉर्मल shampoo जो आप अपने बालों के स्कैल्प में डायरेक्टली लगाते हो उसको इस प्रोसेस से लगाओगे ना दोस्तों, तो सच में यकीन मानिए बेस्ट, वर्ल्ड का बेस्ट ये shampoo बन करके रेडी होता है। इतना अच्छा कि आपके बालों की बहुत सारी समस्या को ख़त्म कर देगा, एकदम से चुटकी बजाते हैं। तो इस वाले shampoo को मैंने दो बार के लिए बनाया है अपने बालों के लिए। मेरा बाल थोड़ा लंबा है तो दो बार इनफ रहेगा, और आपका छोटे बाल है तो तीन बार आराम से यूज़ हो जाएगा। वीक में तीन बार आप बालों को shampoo करके वॉश कर सकते हो। इस तरीके से दोस्तों करके देखिए, बहुत ही रिजल्ट अच्छे मिलते हैं। shampoo करने के लिए थोड़ा सा आपको पाँच मिनट देना पड़ेगा, थोड़ा सा अच्छे से बालों के स्कैल्प में अच्छे से हल्का सा मसाज करते हुए करिए, ताकि स्कैल्प में बहुत बार इन्फेक्शन, डैंड्रफ की समस्या सब होती है ना, वो भी ख़त्म हो जाएगा।
तो इतना फ़ायदा करता है ये shampoo, DIY shampoo. जितने भी नेचुरल इंग्रेडिएंट्स डाले हैं सभी के सभी काफ़ी बेस्ट है, बहुत ही अच्छे हैं। आप भी ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको भी बहुत ही पसंद आएगा। मुझे तो बहुत पसंद है दोस्तों, मैं हमेशा वीक में एक बार या दो बार इस तरीके का रेमेडी बना करके अपने बालों पे लगाती रहती हूँ और इसके साथ साथ ही बहुत सारी रेमेडीज़ भी लगाती रहती हूँ। रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे होते हैं, बाल बहुत ही सिल्की स्मूथ शाइनी, बिल्कुल पार्लर जैसा कैरेटिन ट्रीटमेंट वाला फीलिंग आता है, तो दिल खुश हो जाता है। आपके भी दिल ज़रूर खुश होंगे अगर आप इस तरीके का रेमेडी बना करके बालों पे लगाना शुरू करोगे। ट्राई कीजिए और आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगे, अच्छा लगे दोस्तों, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। तो आप सबसे फिर से मिलते हैं एक बहुत ही अच्छी वीडियो में, बहुत ही अच्छे ब्लॉग के साथ, ब्यूटी में जैसे स्किन केयर और डीआईवाई से रिलेटेड, हेयर केयर से रिलेटेड देखना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching.